द्धान के महत्तु के संबंद में निरंदर मेरे दौरा अनेक ढंग से इस भात उस भात यही समझाने की चेस्टा होती है कि कैसे आपके प्राणों में आपके जीवन में द्धान का प्रवेश हो और आपकी पूरी जीवन सैली ही द्धानात्मख हो जाए मैं सबसे महत्यपूर्ण बात आपसे कहना चाहता हूँ इस पृत्वी पर हर आदमी की आकांख्षा है कैसे वो धन से लेकर ध्यान तक पदार्थ से लेकर परमात्मा तक हर मन्चाही मंजिल को पाले हर व्यक्ति भावतिक जगत में सुक समर्द की उचाईयों पर पहुँशना चाहता है हर व्यक्ति इस जिन्दगी में हर मन्चाही चीज़ों को हर मन्चाही मंजिल को प्राप्त करना चाहता है और हर मन्चाही चीज़ों को हर मन्चाही मंजिल को प्राप्त करने के केंद्र में जो महासूत्र है उस महासूत्र को मैंने ध्यान की संग्या दिये लेकिन ध्यान के साथ कुछ इतना अद्बुत आयाम जुड़ा है उसके कुछ इतने महत्वपुरुन कारण है कि चाहते हुए भी आप मेंसे अधिकान से लोग ध्यानात्मक जीवन सैली नहीं बना पाते हैं ध्यान को जीवन का अंग नहीं बना पाते हैं अधिकान से लोग ध्यान करने की चेस्टा करते भी हैं तो चार शे दिन में ध्यान करना उनके लिए संभव नहीं हो पाता है तो बहुत थोड़े से लोग हैं जो किसी तरह से प्रेरित होते हैं और लगातार ध्यान करने की दिशा में सार्थक कदम उठा पाते हैं लेकिन अगर ऐसे ही चलता रहा तो अधिकान से लोग इस प्रत्वी पर 99 प्रत्षत से भी अधिक लोग ध्यान की महा औशदी से बंचित रह जाएंगे लेकिन अगर 21 सदी के व्यक्ति को ध्यान की महा औशदी उपलब्द नहीं कराई गई तो समझ लेना सारी मनुस्यता महा बिनास की और कदम उठा चुकी है और महा बिनास से मनुस्यता को बचाया नहीं जा सकेगा अगर ध्यान की दिशा में आपका सार्थक कदम नहीं उठता है तो मन चाही चीजों और मन चाही मनजिल को पाने की दिशा में आप कभी पुरुनता से सफल नहीं हो पाएंगे अगर ध्यान की दिशा में आपका सार्थक कदम नहीं उड़ता है तो समझ लेना कि आपके इस जीवन में सच्चे अर्थों में आनन्द की सुगंद नहीं पैदा हो सकेगी अगर ध्यान की दिशा में आप सार्थक कदम उठाने का शशक्त नेरड़े नहीं ले लेते हैं तो समझ लेना अध्यात्म के जगत में परमानन्द के रूप में परमात्मा की दिशा में आपका कदम कभी नहीं उठ पाएगा और ये पूरा का पूरा जीमन पसुओं की तरह जीते हुए ही आपको विदाना पड़ेगा इसलिए आज आपको मैं एक नया विज्ञान देना चाहता हूँ अगर इसे आपने अच्छी तरह समझ लिया तो अलग से ध्यान करने की आपको कोई जरूरत नहीं राजाएगी आप जहां हैं जैसे हैं वैसे ही ध्यान की भाव दशा में होने लगेंगे जहां हैं जैसे हैं वैसे ही जागने लगेंगे आप उसे सिर्फ समझ लें, सिर्फ समझ लेने से आपका जीवन ध्यानात्मक हो सकता है उसके लिए इतना भी जरूरी नहीं है कि आप 10 मिनट का समय भी ध्यान के नाम पर अलग से निकाले इस से सरल और कोई विधी और कोई टेकनिक और कोई ध्यान का विज्यान उपलब्द कराया जाना समझ नहीं है और 21 सदी का आदमी समझधार है सबसे पहली बात आप से कहना चाहता हूँ मनुस्य का मन एक ती मंजला मकान है उसकी पहली मंजल तो भूम के उपर है और सेज दो मंजलें भूम के नीचे इस प्रकार हमारे मन के तीन हिस्से है पहला हिस्सा है हमारा चेतन मन चेतन मन आपके मन का वो हिस्सा है जिसके आधार पर आप जीते हैं और जिन्दगी के सारे काम करते हैं वो आपके मन का बहुत चोटा सा हिस्सा है चेतन मन की नीचे अंडर ग्राउंड दो मंजिले और है आपकी मन की दूसरी मंजिल है वह अर्ध चेतन है उसे सब कांसस कहते है उसमें बहुत थोड़ा सा प्रकास है वो कभी-कभी आपके चेतन मन से जुड़ जाता है कभी-कभी नहीं जुड़ता लेकिन उसमें भी अधिकांस अंधेरा ही और तीसरी मंजिल जो सबसे नीची मंजिल है आपके मन की वह अचेतन मन है अनकांसस माइंड है वह अनकांसस माइंड अचेतन मन इसलिए अचेतन कहा गया है क्योंकि वह पूरा का पूरा ही अंधेरे में है उससे आपका कभी कोई संपर्क नहीं बन पाता और आपके जीवन का सबसे महत्पूर्ण आयाम अचेतन मन है आपके जीवन की सरवाधिक महत्पूर्ण सक्ति अचेतन मन में नहीं थे उस असाधारन सक्ति से जिसे हम कह सकते हैं आपके जीवन की 90 प्रतिशत सक्ति वह अचेतन मन में दवी पड़ी अधिकान से लोग इस प्रतिवी पर सिर्फ चेतन मन के हिस्से में जीवन के 10 प्रतिशत हिस्से में जीते हैं और पूरी जिंदगी उसी तल पर जीते जीते समाप्त हो जाते हैं अर्धचेतन मन और अचेतन मन की सक्तियों से उनका कोई संपर्क नहीं हो पाता है इसलिए अधिकान से लोग लगभग मोर देन 99.9% लोग इस अद्भुत जीवन के रहज और इस अद्भुत जीवन की विराठ संपदा के अनुभों से बंचित हो जाते है सत्त की स्वयंग की परमात्मा की यात्रा के लिए सबसे अनिवार्य शर्त है कि जो आपके मन के दो महत्त पूर्ण आयाम हैं अर्धचेतन और अचेतन मन इनसे भी आपका संपर्क हो जाए यहां भी आपकी चेतना जाग जाए जीवन की जड़े अर्धचेतन और और गहरे आचेतन में छिपी हुई है जीवन की जड़ों को जान लेना ही सत्त को जान लेना है जीवन की जड़ों को पा लेना ही परमात्मा को पा लेना है जीवन की जड़ों को समझ लेना ही परम आनंद को उपलब्द हो जाना है उसी को मुक्ति कहते हैं उसी को मौक्ष कहते हैं इसलिए अध्यात्म जगत में मनुस्य के जीवन का सबसे महत्पूर्ण सबसे मूलिवान सूत्र है कि आपकी चित्त के जो अंधेरे कक्षे हैं जिन मकानों में निरंतर अंधेरा रहता है उन मकानों में रोशनी को उपलब्द करा देना अगर आपका अर्द चेतन मन आपका अचेतन मन प्रकाशित हो जाए तो आप स्वयंग की जड़ को, स्वयंग के सत्य को, स्वयंग की आत्मा को पाने में सक्षम हो जाते हैं और जो इस दिसा में सक्षम होने लगता है वो भौतिक जगत के लक्षों को, भौतिक जगत की आकांग्छाओं को और भहुत एक जगत के सपनों को साकार करने में स्वताह सक्षम होने लगता है भहुत एक जगत की आकांग्षाएं उनको पूरा करना तो बहुत छोटी बात है उन चीजों की दुल्ला में जिनसे तुम जीवन के परम आनंद को उपलब्ध हो सकते हो अगर आप अपनी चेतना के गहरे तलों को प्रकाशित कर सकते हैं उनसे संपर्ख जोड़ सकते हैं तो बहुत एक जगत की आकांग्षाएं पूरा करना आपके लिए खेल हो जाएगा तो अध्यात्म जगत की सारी साधनाओं का सार सिर्फ इतना है कि तुम्हारी चेतना जो पहले तल पर जागी हुई है वही चेतना से इस दोनों तलों पर भी प्रकाशित हो जाए उससे उसका संपर्ख बन जाए और उससे संपर्ख साधने की कला का नाम ही ध्यान है कि तुम्हारी बना है